कानून की जो वेवस्ता है, जो ट्राइल है, उसमें जो टाइम लगेगा, वो तो होता ही है, पर उसके बाब जूत, आप ये देखिए कि इस केस में कितने गवा थे, कितने अक्यूज थे, कितना सारा सबूत था, इन्वेस्टिगेटिव एजनसी को जब हम बार बार ये कहते हैं, कि आप साइन्टिफिक इन्वेस्टिगेशन करो, तो इस केस में उन्होंने सही में अपनी तरफ से साइन्टिफिक इन्वेस्टिगेशन किया है, तो इस सब में पैयान में टाइम लगता है, अब लास्ट वारंट एक्जिक्यूट किया जाए ये सब देखने की बात है और मुझे लग रहा है कि हमें बहुत शांती से कानून अपने अपनी रफ्तार से चल रहा है और हमको इसका बहुत बहुत ही पेशन से इसका इंतजार करना चाहिए झाल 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 झाल